आज के इस कॉम्पिटिटिव फेज में हर स्टूडेंट इस बात को लेकर के परेशान रहता है कि उसकी स्पीड कैसे बढ़ेगी और Accuracy कैसे इंप्रूव होगी। इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे कंप्लीट कि कम स्पीड के रीजन क्या है, Accuracy नहीं होने के रीजन क्या है और इनको इंप्रूव कैसे करेंगे। डेफिनेटली आपके जो भी डाउट्स होंगे इस वीडियो के बाद वो क्लियर हो जाएंगे। स्पीड और Accuracy को एक साथ लेके बात की जाती है। स्टूडेंट दोनों को एक साथ जोड़ देते हैं और समझते हैं कि दोनों को एक साथ हम इंप्रूव कैसे कर लें। दोनों दो अलग-अलग मामले हैं, बड़ी मजेदार बात है, इस पर किसी का ध्यान नहीं जाता। जब आप इनके नेचर को समझ लेंगे कि ये कैसे अलग-अलग हैं तो आपको उनको इंप्रूव करने में सुविधा होगी। सबसे पहली बात है कि स्पीड को लेकर के स्टूडेंट परेशान रहते हैं कि मेरी स्पीड नहीं बढ़ती, तो बताऊंगा कि क्यों नहीं बढ़ती है, कैसे बढ़ेगी। लेकिन स्पीड है क्या? स्पीड थर्मामीटर है। जब आप पढ़ते हैं और टेस्ट देते हैं तो आपको अपनी एक स्पीड नजर आती है, कम लगती है तो लगता है मैंने ठीक से पढ़ाई की कि नहीं की, शायद मैं खुद ही स्लो हूं। आप जितना पढ़ते हैं वो थर्मामीटर है, बुखार कितना है, फीवर कितना है, कितना पढ़े हैं इसको वो बताता है। अब अगर आप उसको इंप्रूव नहीं करते और फिर से टेस्ट देते हैं तो फिर स्पीड वहीं रहेगी। अगर आप दवा नहीं खाएंगे और सिर्फ थर्मामीटर लगा के टेस्ट करते रहेंगे तो आपको वही फीवर दिखाएगा कि नहीं, सुबह भी, दोपहर भी, शाम भी। तो स्पीड बढ़ाई नहीं जाती, स्पीड बढ़ती है उन रीजंस को दूर करने से जिसके कारण के स्पीड नहीं बढ़ पा रही है। स्पीड किन चीजों पर डिपेंड करती है, उसके बाद हम लोग Accuracy पर आएंगे। स्पीड डिपेंड करती है कि जब चैप्टर मुझे आता ही नहीं तो क्वेश्चंस बनेंगे कैसे। तो पहले तो चैप्टर आना चाहिए, चैप्टर समझ में आना चाहिए। हर किसी के लिए बात सही है, मैथ्स के लिए, रीजनिंग के लिए, करंट अफेयर्स के लिए, सबके लिए। मैं मैथ्स का एग्जांपल लेके बात करता हूं। अगर मुझे ये नहीं पता कि एवरेज क्या होता है, उसको अप्लाई कैसे करते हैं, तो हम क्वेश्चन क्या बनाएंगे। अगर हमने कुछ फॉर्मूले रट लिए और उन फॉर्मूलों को लगाने जा रहे हैं, लग ही नहीं रहा, क्वेश्चन थोड़ा अलग फॉर्मेट में आ गया, तो हम सोचते रह जाएंगे, देर हो जाएगी, शायद बनेगा क्वेश्चन या फिर नहीं बनेगा, तो स्पीड घटेगी नहीं। जब आप पूरा टेस्ट देंगे तो लगेगा कि इस क्वेश्चन ने तो मेरा समय ही बर्बाद कर दिया, स्पीड कहां से बढ़ेगी।
चैप्टर की समझ होनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात कि चैप्टर के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का तरीका होता है। आप एवरेज लीजिए, सिंपल लीजिए, कंपाउंड लीजिए, कोई भी चैप्टर लीजिए। अगर कोई बुक लेंगे ना आप, जैसे आर एस अग्रवाल का बुक हो या फिर इवन किरण पब्लिकेशन का बुक हो, ये दो मैं सामने रखता हूं कंपेयर करने के ख्याल से, तो आपको समझ में आ जाएगा कि स्पीड को लेकर प्रॉब्लम क्या है। ज्यादातर स्टूडेंट इन दोनों को फॉलो करते हैं या इन दोनों के आसपास जो बुक्स हैं उनको। आर एस अग्रवाल में इतना डिटेल एक्स वाई मान करके बनाया हुआ रहता है कि वैसे आप बना ही नहीं सकते, स्पीड कहां से बढ़ेगी। और किरण में ट्रिकी अप्रोच बोल करके एक छोटा सा फॉर्मूला लिख दिया जाता है। या फिर टायरा का बुक लीजिए, हर क्वेश्चन के लिए फॉर्मूला, हर क्वेश्चन के लिए फॉर्मूला। अरे मैं कंप्यूटर हूं क्या कि रट लूं, कहां से होगा? और एक फॉर्मूला एक कंडीशन में लागू होता है। आप मुझे एक फॉर्मूला दीजिए, समझ में आता है, रट लूंगा, समझ लूंगा। दो दीजिए, तीन दीजिए। अगर 75 फॉर्मूला एक साथ दे दीजिएगा, शायद 90 एवरेज में टायरा में 90 से ज्यादा फॉर्मूला है। कंप्यूटर ही नहीं याद रख पाएगा कि एक स्टूडेंट कौन सा फॉर्मूला किस केस में कब लागू होता है, ये तो याद रखना ही असंभव है। स्पीड कैसे बढ़ेगी, सोचते रहेंगे ये वाला फॉर्मूला कब लागू होना है, गया समय, स्पीड घट गई। ये दोनों दो अप्रोच बताते हैं, दोनों ही सही नहीं है। एक फार्मूला लिख दें और एक एक्स वाई मान के बना दें। अरे चैप्टर का कॉन्सेप्ट अगर समझ में आ गया तो ऐसे देख लेते हैं ना, तो मैथ्स दिख जाता है। इसलिए तो मैंने कहा मैथ्स दिखता है, ये मेरा स्लोगन है। सॉल्व। बहुत सारे क्वेश्चंस में पेन और पेपर की जरूरत तक नहीं पड़ती। अगर आपको समझ में आ गया कि एवरेज किसको कहते हैं, आपको समझ में आ गया कि कंपाउंड इंटरेस्ट कैसे निकलता है, आपको समझ में आ गया कि टाइम एंड वर्क में यूनिट वर्क मेथड क्या है, अगर चैप्टर का नेचर समझ में आ गया, उसको सॉल्व करने का तरीका समझ में आ गया, तो टफ क्वेश्चंस में भी कम से कम पेन एंड पेपर का इस्तेमाल होगा। तो स्पीड बढ़ गई ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये दूसरा पॉइंट क्या है कि किसी चैप्टर में क्वेश्चन को सॉल्व करने का रियल वे क्या है, ऑब्जेक्टिव वे क्या है। ऑब्जेक्टिव का मतलब फॉर्मूला नहीं होता, फॉर्मूला प्लस कंसेप्ट और उनका एक प्रॉपर कॉम्बिनेशन जो हमको बेस्ट, बेस्ट रिजल्ट दे, वो जो मैंने बार-बार डिफरेंट चैप्टर्स में एक्सप्लेन करके समझाया है, बताया है।
तो ये दूसरा रीजन हुआ स्पीड का। और, और तीसरा क्या है? तीसरा है कि आपने चैप्टर समझ लिया, पढ़ लिया, लेकिन उसकी सफिशिएंट प्रैक्टिस नहीं की। देखिए प्रैक्टिस कितनी बार की जाती है मैं अभी बताता हूं, डिफरेंट वीडियोज में मैंने बताए हैं, अभी बताता हूं कैसे प्रैक्टिस करते हैं, कितनी बार करते हैं। एक बार चैप्टर को समझा, फिर उसके क्वेश्चन को सॉल्व किया, अप्लाई किया कॉन्सेप्ट को, तो एक बार क्वेश्चन बनाया। मान लीजिए कि एवरेज में आपने 150 क्वेश्चन बनाए। फर्स्ट डे आपने कॉन्सेप्ट समझा, कुछ क्वेश्चन बनाए, सेकंड डे क्वेश्चन बनाए, दो दिनों में आपने कॉन्सेप्ट को भी समझा, टेक्निक को भी समझा और 150 क्वेश्चन बना लिए। ये एक बार हुआ। तुरंत दो दिन लगे इसमें ना, तो अगला दिन थर्ड डे पूरे 150 क्वेश्चंस को जल्दी से शॉर्ट में रिवाइज कर लीजिए, जो कि तुरंत आपने बनाया है। लेकिन आप रिवाइज करेंगे तो देखेंगे कि बहुत सारे क्वेश्चंस में आप अटक रहे हैं, क्योंकि आपने एक बार बनाया था। फिर जाकर के आप देखते हैं उस क्वेश्चन को कैसे बनाया, तो समझ में आता है अच्छा। तुरंत कुछ क्वेश्चंस ऐसे आएंगे कि लगेगा कि ये वाला क्वेश्चन का सॉल्यूशन और वो वाला क्वेश्चन का सॉल्यूशन कंफ्यूज हो गए, क्योंकि एक बार पढ़ा है ना आपने, तो फिर जाकर के क्लियर किया। तो ये जो दूसरी बार रिवीजन किया ना, तो बहुत सारी चीजें सॉल्व हो जाएंगी। दो दिनों में एक बार पढ़ा और थर्ड डे उस पूरे का रिवीजन किया, तो एक ठीक ठाक आपकी प्रैक्टिस हो गई। और फिर करीब पंद्रह दिनों के बाद, क्योंकि इस बीच फिर दूसरे चैप्टर्स पढ़ेंगे, तीसरे पढ़ेंगे, पंद्रह दिनों के बाद इसका रिवीजन करने जाएंगे। बड़े इंटरेस्टिंग है। जब पंद्रह दिनों के बाद आप रिवीजन करने के लिए जाएंगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस गोल हो जाएंगे, कॉन्सेप्ट भी भूल जाएंगे। लेकिन ये थोड़ी देर के लिए भूला हुआ है, ये बात आप समझ लीजिए। आपका पढ़ा हुआ है, समझा हुआ है, क्योंकि फॉर्म, फॉर्मूला ओरिएंटेड आप नहीं पढ़े हैं, आप समझ के पढ़े हैं। इसलिए जैसे ही उसका रिवीजन करेंगे, कॉन्सेप्ट का रिवीजन करेंगे, सीधा क्वेश्चन नहीं, कॉन्सेप्ट का रिवीजन करेंगे तो तुरंत दिमाग में आ जाएगा, उसमें समय नहीं लगेगा। अगर फर्स्ट डे जब पढ़ रहे थे तो अगर तीन घंटे लगे थे तो अभी आधा घंटा भी नहीं लगेगा, तुरंत हो जाएगा, पढ़ा हुआ है। उसके बाद जब क्वेश्चंस बनाने लगेंगे तो लगभग सारे क्वेश्चंस बनेंगे, कहीं कहीं जो दिक्कत आएगी वही वाली जो कि फर्स्ट रिवीजन के समय आई थी, तो वो एक बार और सॉल्व हो जाएगा। ये चैप्टर पक्का हो गया आपका। अब आगे कभी भी जब भी रिवीजन करना होगा इसका, दो तीन महीने के बाद फिर एक बार रिवीजन कीजिएगा तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और उसके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। ये रिवीजन का तरीका है और स्पीड के साथ इसका बहुत निकट का संबंध है। होता यह है कि जब आप वर्ड प्रॉब्लम्स बनाते हैं, arithmetic questions, miscellaneous word problems, तो हर चैप्टर के क्वेश्चंस उसमें होते हैं, तो उसमें रियल रिवीजन नहीं होता, उसमें टेस्ट होता है। उसमें अचानक एजेस का क्वेश्चन आ गया, एवरेज का आ गया, अलग तरह का क्वेश्चन आ गया, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस होते हैं। तो समझ में नहीं आता। लेकिन जो मैंने पहले बताया उसमें रियल में उस चैप्टर पर कमांड होता है, और जब ऐसा कमांड सारे चैप्टर पर हो जाता है तब उसका real test arithmetic word problems में होता है, क्योंकि जब उसमें डिफरेंट चैप्टर्स के क्वेश्चंस आते हैं तो चेक होता है कि एक चैप्टर के वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस टाइप्स, दूसरे चैप्टर के variety of questions and types, तीसरे के variety of questions and types, ये सब एक साथ आपके दिमाग में कितना है। शुरू में थोड़ी दिक्कत होती है। आप वर्ड प्रॉब्लम्स, अरिथमेटिक क्वेश्चंस का टेस्ट देना शुरू करते हैं तो शुरू में थोड़ा प्रॉब्लम होगा। 10 क्वेश्चन का अगर टेस्ट देंगे ना, 10 क्वेश्चन का अलग से दीजिए। टेस्ट देने का ये तरीका है, पढ़ने का ये तरीका है, स्पीड के साथ इसका संबंध है। तो 10 क्वेश्चन का टेस्ट देंगे आप तो आपको 5 मिनट मान के चलना है कि ये मेरा टारगेट है, लेकिन 5 मिनट्स में मुश्किल से 4 या 5 क्वेश्चंस बन पाएंगे बस। पहली बार सारे चैप्टर्स पढ़ने के बाद ये स्थिति होगी। अगर सोच लीजिए कि मेरा ये प्रोसेस आप नहीं अपनाते हैं तो यही हाल एग्जाम में आपका होता, और आप बोलते मेरी स्पीड तो बढ़ी नहीं, मेरी स्पीड तो बहुत कम है। सचमुच कम होगी। पहली बार जब सारे चैप्टर्स को मिला करके अरिथमेटिक क्वेश्चंस के टेस्ट देंगे तो 5 क्वेश्चंस नहीं बनेंगे 5 मिनट्स में, जबकि 5 मिनट्स में 10 बनाने हैं, शायद 2-3 में रुक जाएंगे। अलग-अलग स्टूडेंट के लिए अलग-अलग रिजल्ट होगा, किसी से 2-3 होगा, किसी से 4-5 होगा, किसी से 6 भी हो सकता है। मैं एक एवरेज जनरल कह रहा हूं कि 5 मिनट्स में 5 बनाना मुश्किल हो जाएगा, लेकिन उसके 10 क्वेश्चन के टेस्ट देते जाइए, देते जाइए, 50 टेस्ट, 100 टेस्ट, 10-10 क्वेश्चंस के, जितना ज्यादा देंगे स्पीड को बढ़ाने का यही तरीका है, उतना ही ज्यादा इंप्रूवमेंट होता जाएगा। और स्टूडेंट को सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम होता है वो अरिथमेटिक वर्ड प्रॉब्लम में होता है। ये प्रॉब्लम सॉल्व तो एग्जाम में सक्सेस, ये तुरुप का पत्ता है, जबकि Accuracy पर बात करना भी बाकी। स्पीड के इस प्रोसेस को आपने अपना लिया तो आपको जीतने से कोई नहीं रोक सकता। अब मैं ये कहता हूं कि Accuracy कैसे बढ़ेगी। जानते हैं Accuracy क्या है? स्पीड के लिए तो मैंने कहा कि स्पीड के लिए कुछ करने की जरूरत नहीं है, दरअसल पढ़ने के सही प्रोसेस की जरूरत है और स्पीड बताएगा कि आपने कितना क्या पढ़ा है, थर्मामीटर है। लेकिन Accuracy, Accuracy नहीं होना ये एक आदत है, जैसे झूठ बोलना एक आदत होती है। आदत जब लग जाती है झूठ बोलने की तो बड़ा मजा आता है और सच बोलने का मन ही नहीं करता। बड़ी बड़ी समस्याएं एक झूठ बोलो पार हो जाती है। हाँ, ये अलग बात है कि जिस दिन कोई अविश्वास करता है तो हम धड़ाम से नीचे गिरते हैं, लगता है कि कितनी बड़ी गलती हो गई। गलती करना, Accuracy नहीं होना, ये भी एक आदत है।
हमारी जब आदत बन जाती है गलती करने की तो करना कुछ और जल्दी में कर जाते हैं कुछ, तो ये जल्दी से ठीक नहीं होता। एक तरफ मैंने कहा स्पीड के लिए, स्पीड को बढ़ाने के लिए कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाते, सिर्फ पढ़ने का ढंग ठीक करते हैं। लेकिन Accuracy के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट चाहिए, उसके बिना वो सॉल्व नहीं होगा। आदत इतनी जल्दी नहीं सुधरती, समय भी लेता है। इसके लिए आप 5 क्वेश्चन का सेट पकड़ते हैं, कोई भी, मान लीजिए सिंप्लीफिकेशन लिया, अप्रॉक्सीमेट वैल्यू लिया, जो भी आपको अच्छा लगता है आप लीजिए, पहले अपना फेवरेट एरिया लीजिए Accuracy के लिए, क्योंकि Accuracy में सीखना नहीं है, हमें गलती करने से बचना है। 5 क्वेश्चन का सेट लीजिए और गलती नहीं होनी चाहिए। देखिए आपको लगता है कि हम फास्ट बनाते हैं इसलिए गलती हो जाती है, नहीं, गलत बात है। गलती आदत है, अगर आप धीरे भी बनाएंगे तो भी गलती होगी। अलर्ट रहना है, एरर नहीं होना चाहिए। तो 5 क्वेश्चन आप बनाएंगे, एक न एक गलत हो ही जाएगा शुरू में, ठीक है, 4 तो सही हुआ, फिर देंगे, फिर देंगे, फिर देंगे, कोशिश करेंगे एरर ना हो, एरर ना हो, शुरू में दिक्कत होगी, एरर होगा ही होगा। 10 क्वेश्चन का सेट देंगे, 2 गलत हो जाएगा। जिनको, जिनकी Accuracy सही नहीं है उनके लिए मैं बात कर रहा हूं। लेकिन जब Accuracy पर ही ध्यान रहेगा, सीखने पर नहीं, सीखना अलग चीज है, अभी Accuracy सुधारनी है। हम वो चैप्टर पकड़ते हैं जो हमें आता है, और जब एक्यूरेट हो जाएंगे तो फिर कोई भी चैप्टर बनाएंगे आसानी से कर पाएंगे। तो एरर ना हो, एरर ना हो, एरर ना हो, पूरी सावधानी के साथ। तो देखिएगा कुछ में एरर होगा लेकिन बाद में इंप्रूव हो जाएगा। अब 10 में 9 सही होने लगेगा, एक गलत होगा, अचानक से 10 में 10 सही हो जाएगा, फिर आगे देखिएगा एक गलत हो जाएगा, फिर 10 में 10 सही हो जाएगा। Accuracy इंप्रूव कर रही है, एक दिन में नहीं होगी, एक दिन में कई बार होगा, कई बार एरर हो जाएगा, कई बार एरर नहीं होगा। ऐसा एक दिन, 2 दिन, 4 दिन, एक सप्ताह अगर आप मान लेते हैं ना, तो आपकी Accuracy एकदम ठीक हो जाएगी। और एक बार जब ठीक हो जाएगी तो फिर आप चाहे जैसे बनाइए, जल्दी बनाइए, धीरे बनाइए, Accuracy मेंटेन हो। हाँ, कैलकुलेशन करने में कैजुअल अप्रोच नहीं लेते, स्टेप्स को फांदने का प्रयास नहीं करते हैं। क्यों गलत होता है देखिए, बिना पेन पेपर के बनाएंगे, अरे बिना पे, बिना पेन पेपर के बनाना मेरा टारगेट नहीं है। बिना पेन पेपर के बनाना है ये सोच के एग्जाम नहीं जा रहे हैं, एग्जाम देने जा रहे हैं विथ, विथ फुल Accuracy. हम अधिक से अधिक क्वेश्चन बनाएं, कैसे, ये टारगेट है हमारा। अब क्वेश्चन को हमने पढ़ा और बन गया बिना पेन पेपर के तो क्या करें, लेकिन हम चाहते हैं उसके कैलकुलेशन का कुछ पार्ट मन में करें और करने के बाद जो एक रिजल्ट आता है उसको नोट डाउन करें।
फिर आगे देखिए, नोट डाउन करें, दो या तीन बार रिजल्ट को लिखें और उसके बाद फिर देखें तो आंसर। यानी बिना पेन पेपर के बनाने की तुलना में थोड़ा सा पेन पेपर का इस्तेमाल करना आपकी Accuracy को कंफर्म कर देता है, 100% Accuracy. Accuracy का संबंध यहां से। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि Speed And Accuracy को कैसे इंप्रूव किया जाता है। आपके जो जो प्रॉब्लम्स हैं उन सब पर मैं लगातार वीडियो बना रहा हूं। मुझे पूरी उम्मीद है कि इनके सहारे आप अपने एग्जाम में डेफिनेटली सक्सेस पाएंगे। Okay, all the best, bye.